जै मातादी दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर आज है नवरात्री का पहला दिन और इस दिन माता शैल पुत्री की पूजा की जाती है शैल पुत्री देवी दुर्गा के नौ रूप में पहले स्वरूप में जानी जाती है ये ही नवदुर्गाओं में प्रथम दुर्गा है परवतराज हिमाले के घर पुत्री रूप में उत्पन होने के कारण इनका नाम शैल पुत्री पड़ा नवरात्र पूजन में प्रथम दिवस इनही की पूजा और उपासना की जाती है इस प्रथम दिन की उपास्तना में योगी अपनी मन को मूलाधर चक्र में स्थित करते हैं यही से उनकी योग साधना का प्रारंब होता है अब मैं आपको सुनाऊंगी मातशेल पुत्री की व्रत कथा एक बार प्रजापती दक्ष ने यक्य करवाने का फैसला किया इसके लिए उन्होंने सभी देवी देवताओं को निमंतरन भेजा लेकिन भगवान शिव को नहीं भेजा देवी सती भली भाती जानती थी कि उनके पास निमंतरन आएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ वो उस यग में जाने के लिए बेचैन थी लेकिन भगवान शिव ने मना कर दिया उन्होंने कहा कि यग में जाने के लिए उनके पास कोई भी निमंतरन नहीं आया है और इसलिए वहाँ जाना उचित नहीं है सती नहीं मानी और बार-बार यग में जाने का आग्रे करती रही सती के ना मानने की वजह से शिफ को उनकी बात माननी पड़ी और अनुमती दे दी सती जब अपने पिता प्रजापती दक्ष के यहां पहुँची तो देखा कि कोई भी उनसे आदर और प्रेम के साथ बातचीत नहीं कर रहा है सारी लोग मूँ फेरे हुए हैं और सिर्फ उनकी माता ने सने से उने गले लगाया उनकी बाकी भेने उनका उपहास उड़ा रही थी और सती के पती भगवान शिफ को भी तिरस्कृत कर रही थी स्वेम दक्ष ने भी अपमान करने का मौका न छोड़ा ऐसा व्यवार देख सती दुखी हो गई अपना और अपने पती का अपमान उनसे सहर न हुआ और फिर अगले ही पल उन्होंने वो कदम उठाया जिसकी कलपना स्वेम दक्ष ने भी नहीं की होगी सती ने उसी यग्गी की अगनी में खुद को स्वाहा कर अपने प्राण त्याग दिये भगवान शिव को जैसे ही इसके बारे में पता चला तो वो दुखी हो गए दुख और गुसे की ज्वाला में जलते हुए शिव ने उसी यग्गी को ध्वस्त कर दिया इसी सती ने फिर हिमालय के यहां जन्म लिया और वहां जन्म लेने की वज़व से इनका नाम शैल पुत्री पड़ा तो दोस्तों ये थी माता शैल पुत्री की व्रत कथा आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं अच्छी लगी हो तो हमारी चानल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूले